हेलो दोस्तों, आप सभी के कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी के बहुत ही बढ़िया होंगे, बहुत ही ज़बरदस्त होंगे। दोस्तों आज हम लोग सॉल्व करने वाले हैं झारखंड jssc CGL का मॉडल प्रैक्टिस सेट नंबर चौदह को। इससे पहले दोस्तों हम लोग ऑलरेडी तेरह सेट को कवर कर चुके हैं। अगर आप मेरा पिछला वीडियो नहीं देखे हैं तो आप मेरा प्लेलिस्ट जाकर देख सकते हैं, सारा वीडियो का हम प्लेलिस्ट बना दिए हैं। दोस्तों इस वीडियो में सिर्फ हम लोग कवर करने वाले हैं सामान्य विज्ञान को। आप सही पता हो दोस्तों कि झारखंड jssc CGL में टोटल विज्ञान से बीस प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। तो चलिए हम जल्दी से आज का बीस प्रश्नों को कवर करते हैं। देखिए आज का जो पहला प्रश्न है वो आपके स्क्रीन पे। प्रश्न क्या है, राष्ट्रीय भौतिक प्रयोगशाला की स्थापना कहाँ की गई थी? तो दोस्तों राष्ट्रीय भौतिक प्रयोगशाला की स्थापना नई दिल्ली में किया गया था। ऑप्शन नंबर जो है ए वाला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कांच का हरा रंग निम्न में से किसके कारण होता है? आपको बताना है कांच का हरा रंग निम्न में से किसके कारण होता है। तो दोस्तों सोडियम क्रोमेट के कारण होता है। ऑप्शन नंबर जो है ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला है, पुष्प के विभिन्न भागों में निम्नलिखित में से कौन सा सम्मिलित है? पुष्प के विभिन्न भागों में निम्नलिखित में से कौन सा सम्मिलित है? दोस्तों रखना है बाहादल, पंखुड़ी, पुकेसर और स्त्रीकेसर, ये चा, चारों सम्मिलित है। दोस्तों ये चारों जो होता है ये इस तरीके से पुष्प के विभिन्न विभिन्न भाग है, ठीक है। यानी देखिए इसका right answer option number B वाला हो जाएगा, वन टू थ्री और फोर। अगला है, विल्सन रोग किसके कारण होता है? विल्सन रोग किसके कारण होता है? तो दोस्तों याद रखना है विल्सन जो रोग होता है ये तांबा के कारण होता है। ऑप्शन नंबर जो है ये वाला राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग आते हैं अगला प्रश्न पे। और अगला प्रश्न है दोस्तों, किस जीव के बाह्य कंकाल तंत्र नहीं पाया जाता है? किस जीव में बाह्य कंकाल तंत्र नहीं पाया जाता है? तो इसका राइट आंसर दोस्तों उभयचर। उभयचर इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है अगला प्रश्न, निम्नलिखित का मिलान कीजिए। दोस्तों निम्नलिखित का मिलान करना है, चलिए हम लोग जल्दी से मिलान करते हैं। कॉपर सल्फेट दोस्तों ये मिलान हो जाएगा कीटनाशी से, यानी एक का दो से मिलान हो जाएगा। पेनी, पेनिसिलिन, पेनिसिलिन दोस्तों प्रतिजैविक से हो जाएगा। यूरिया दोस्तों उर्वरक से हो जाएगा। और मेलाथियान, मेलाथियान दोस्तों फंगसनाशी से हो जाएगा, फंगसनाशी से। देखिए कौन सा ऑप्शन में इस प्रकार से मिलान किया हुआ है। तो हम देख पा रहे हैं दोस्तों पहला का दो नंबर यहाँ पर ये दो, एक में तो दो एक ही जगह दिया हुआ है ना, यानी यही वाला हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा।
अगला है, नेत्र में आंखों के किस भाग को दान किया जाता है? दोस्तों कॉर्निया को दान किया जाता है, कॉर्निया। ऑप्शन नंबर जो है बी राइट आंसर होगा। अगला है, अमोनिया गैस बनाने की हैबर विधि में उत्प्रेरक के रूप में प्रयोग किया जाता है, किसको उत्प्रेरक के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों लोहे के चूर्ण का, लोहे के चूर्ण का ऑप्शन नंबर जो है बी राइट आंसर होगा। अगला है, आवर्त सारणी में कौन सा तत्व सर्वाधिक यौगिक बनाता है? अब बताना है आवर्त सारणी में कौन सा तत्व सर्वाधिक यौगिक बनाता है? तो दोस्तों कार्बन, कार्बन सर्वाधिक यौगिक बनाता है। ऑप्शन नंबर जो है डी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों आप सभी को पता होगा कि हम बहुत ही कम समय लेकर आप लोग को प्रैक्टिस सेट करवाते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो पर मेरा वीडियो अच्छा लगता होगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और मेरा चैनल में पहली बार आए होंगे चैनल जरूर को और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग आते हैं अगला प्रश्न पे। अगला अस्सी नंबर, उपधातु होते हैं, बताना आपको उपधातु होते हैं। तो दोस्तों ऐसे तत्व जिनमें धातु एवं अधातु दोनों गुण होते हैं उसको हम लोग उपधातु कहते हैं। उपधातु में दोनों गुण पाया जाता है, धातु का भी और उपधातु का भी। ऑप्शन नंबर जो है सॉरी अधातु का, ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला है, मनुष्य के शरीर में पसलियों की कुल संख्या है, पसलियों की कुल संख्या कितना होता है? तो यहाँ तो चौबीस होता है। ऑप्शन नंबर जो है डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है अगला प्रश्न, प्रकाश वर्ष है दोस्तों, प्रकाश वर्ष यहाँ दोस्तों जो प्रकाश वर्ष है वह प्रकाश द्वारा एक वर्ष में चली गई दूरी है, प्रकाश द्वारा एक वर्ष में चली गई दूरी। ऑप्शन नंबर जो है इसका डी राइट आंसर होगा। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी एक ऊष्मा की इकाई नहीं है? कौन सी एक ऊष्मा की इकाई नहीं है? तो दोस्तों वाट जो है वो ऊष्मा की इकाई नहीं है। ऑप्शन नंबर जो है डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों वाट शक्ति का मात्रक होता है। नेक्स्ट लोग आते हैं अगला प्रश्न पे। अगला है, प्लास्टर ऑफ पेरिस निम्नलिखित में से किससे बनाया जाता है? तो दोस्तों प्लास्टर ऑफ पेरिस जिप्सम से बनाया जाता है। ऑप्शन नंबर जो है सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला है, वर्षा की बूंद गोलाकार होने के कारण होता है दोस्तों। तो आपको वर्षा की बूंद गोलाकार होने के कारण होता है, क्या कारण होता है? तो यहाँ दोस्तों पृष्ठ तनाव के कारण दोस्तों वर्षा की बूंद गोलाकार होता है, पृष्ठ तनाव। ऑप्शन नंबर जो है सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न, ध्वनि वायु ध्वनि में वायु ध्वनि की चाल की अपेक्षा स्टील में ध्वनि की चाल होगी, बताना है वायु में ध्वनि की चाल की अपेक्षा स्टील में ध्वनि की चाल क्या होती है? तो दोस्तों पंद्रह गुना होता है, ठीक है। लेकिन आपको गूगल कीजिएगा दिखाएगा सत्रह गुना, ठीक है। तो जो भी पंद्रह सत्रह के आसपास रहेगा उसी को आपको टिक लगाना है।
अगला है, अर्धचालक की चालकता परम शून्य ताप पर अधिकतम कितनी होती है? परम शून्य ताप पर अधिकतम कितनी होती है? तो दोस्तों शून्य होता है। ऑप्शन नंबर जो है डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न, ओ एम आर का तात्पर्य क्या है? बताना है ओ एम आर का तात्पर्य क्या है। तो दोस्तों ओ एम आर का तात्पर्य है optical mark reader. Optical mark reader option number जो है ये वाला राइट आंसर हो जाएगा। अगला है, एक वयस्क मनुष्य के मस्तिष्क का द्रव्यमान लगभग कितना होता है? एक वयस्क मनुष्य के मनुष्य के मस्तिष्क का द्रव्यमान लगभग कितना होता है? तो यार दोस्तों लगभग 1400 ग्राम का होता है। ऑप्शन नंबर जो है बी वाला राइट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों आज का आखिरी प्रश्न है नब्बे नंबर, आवर्त सारणी में बाईं से दाईं ओर जाने पर प्रवृत्तियों के बारे में कौन सा कथन असत्य है? यानी कौन सा कथन गलत दिया हुआ आपको बताना है, ठीक है। देखिए तत्वों की धात्विक प्रकृति बढ़ती है तो बिल्कुल सही है दोस्तों। अगला है संयोजकता इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ती है, ये भी सही है। अगला है परमाणु आसानी से इलेक्ट्रॉनों का त्याग करते हैं, नहीं दोस्तों ये गलत है, आसानी से नहीं करते हैं। ऑप्शन नंबर सी ही गलत हो जाएगा। तो दोस्तों हम उम्मीद करेंगे कि ये प्रैक्टिस सेट आप सभी को बहुत ही अच्छा लगा होगा। अगर मेरा द्वारा पढ़ाया गया वीडियो आप लोग को अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। इससे हमें वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता है। चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.